Hello friends, I am Bani Sri Sahu and I want to share my happiness that I got selected in Indian Bank through IBPACE Clark exam जिसका कल ही रेजल्ट आया and मैं बहुत खुश हूँ कि तीन साल के प्रिपरेशन के बाद मैंने फाइनली जॉब ले ली and मैं अपनी बैंकिंग प्रिपरेशन लाइफ के बारे में कुछ सेर करना चाहती हूँ मेरा प्रिपरेशन स्टार्ट हुआ था 2017 से and 2017 में मैंने फ्रेस में ही RRB कलॉर का प्री एक्जाम क्लियर की थे but unfortunately मैंने एक्जाम क्लियर नहीं हुआ तो मैं सोच रहे थे कि साइज अगर ज्यादा प्रिपरेशन करूंगी तो अल्मोस्ट पीयो या क्लॉर के बैंकिंग सेक्टर में कुछ तो बन लिए जाओंगी ले मेंडेंगी फिर से बन लेण मुझे दृधा कि प्रिपारिशन स्टाट वगुए ट्रीच क्लॉर के अखिंगी मैंस ऍहुआ हुआ थे । मुझे लगा कि कुछ प्रॉब्लम हो रा तो मैरा मैंस क्लियर हो रा था तो मुझे एक एसा प्लाटफर्म चाहे था जो कि मुझे यह गाइड कर से कि में इन केसी क्लियर करना है तो मैं उस बगत उसके बाद मैंने अभी पेस गाइड के कांटक्ट में आई एंड उस बगत यसरा सार और रोई सर थे जो कि मैंट सेंड रिजिनिंग पढ़ा रहे थे मैं तो पहले इस अभी जी सर को फॉलो कर ही रही थी एंड मैंने फिर से प्रिपरेशन स्टार्ट की गाइड ली के थ्रोग और 2019 में मैंने फिर से मेरा एक्जाम देना स्टार्ट की फिर से मेरा प्री क्लियर होना स्टार्ट हुआ एक्से एक्जाम से एक्से एक्जाम एसी एक फ्रन बाद राघ्टा इसट्न ओप मेरा बाइन-धप अगरोध करते इयुक्ड के नहीं परेग要 फ्रॉस्टररेशन लग रहा था कि मैन्स क्लियर ह्यों दो fight फाइनली इस पीयोज के में सेग्जाम क्लियर हुए इंटेश तक गई इंटेशियों करते पर Technology Meg Yeah स्टेश्यार्ट का दोना एक साहथ मेरा चल रहा था थोड़ा हाद लग रहा था इग्जाम दी एक्यों का भी इंटरभ्यू दी यह मैं बोलना चाहती हूं बैंकिंग आस्पिरेंट के लिए कि फेलर तो होंगे ही लाइप में तो बहुत बहुत सारा फेलर हुई इसको केरियर बनाना चाहते हो उसको केरियर बना अपना जिद है तो जिद है